दोस्तों, गलवान घाटी क्लैश जो हुआ था 2020 में, उसके बाद से भारत और चाइना एक दूसरे के सामने कई बार आ चुके हैं। बहुत सारे छोटे छोटे एस्केलेशंस, बहुत सारे ऐसे इंसिडेंसेस हमने देखे हैं जहां पर आमना सामना हुआ है दोनों ही आर्मीज़ का। इसमें बायलेटरल रिलेशनशिप्स की बात भी आई है, ट्रेड पे भी इम्पैक्ट पड़ा है, कहीं ना कहीं जो डिप्लोमेटिक डिस्कशंस हैं वो भी हुए हैं, चीज़ों को सुधारने की कोशिश की गई है। लेकिन बार बार चाइना कुछ ऐसा कर देता है कि भारत एक कदम आगे जाने की बजाय चार कदम पीछे हो जाता है। एक बार फिर चाइना जो है भारत को प्रवोक कर रहा है और इस बार उसने क्या किया है, Tibet में सिर्फ Sikkim से 150 किलोमीटर दूर अपने सबसे ज़्यादा एडवांस स्टेल्थ फाइटर फाइटर्स जो हैं J-20, इनको डिप्लॉय कर दिया, इनको तैनात कर दिया है। सो, नमस्कार दोस्तों, पाथफाइंडर पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों आज हम इसी न्यूज़ के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। सो Satellite images जो कि गैदर की गई 27 मई को, उनमें पता लगा कि चाइना ने डिप्लॉय किए हैं अपने सबसे ज़्यादा advance J-20 stealth fighter jets, जो कि भारत की सीमा से यानी Sikkim से केवल 150 किलोमीटर की दूरी पर है। Tibet में ये प्लेस किए गए हैं, तैनात किए गए हैं। Satellite इमेज रिवील कर रही है the presence of six Chinese air force J-20। ये यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, हियर इट इज. और ये जो तैनात किए गए हैं स्टेल्थ फाइटर्स, ये किए गए हैं on the flight line at a dual use military and civilian airport, जो कि सर्व करता है Shigatse, जो कि Tibet की सेकेंड लार्जेस्ट सिटी है। तो Tibet में इनको तैनात किया गया, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया। ये जो फाइटर जेट्स हैं यूजुअली इनको ईस्टर्न प्रोविंस में रखा जाता है चाइना के, अभी इनको यहाँ पे तैनात किया गया है। तो जो एयरपोर्ट है it lies at an altitude of 12,408 feet, जिसके चलते ये एयरपोर्ट दुनिया के सबसे ऊंचे एयरपोर्ट्स में से एक एयरपोर्ट है। यहाँ आप देख सकते हैं हमारा बॉर्डर यहाँ पर Sikkim से केवल डेढ़ सौ डेढ़ सौ किलोमीटर से भी कम की दूरी पर ये यहाँ पर तैनात किए गए हैं चाइना के fighter jets. So though this is not the first time कि J-20 fighter jets को डिप्लॉय किया गया है Tibet में, लेकिन इससे पहले जो जेट्स थे इनको देखा गया था या ऑब्जर्व किया गया था जिनजियांग में। जिनजियांग यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इस प्रांत में इसके होतान जो प्रीफेक्चर है उसमें between twenty to twenty twenty to twenty twenty three. लेकिन इसके बाद ये माना जा रहा है कि ये जो डिप्लॉयमेंट अभी किया गया है Tibet में, ये अभी तक का सबसे बड़ा डिप्लॉयमेंट है J-20 का, जो कि स्पॉट किया गया है कमर्शियली अवेलेबल Satellite इमेजरी के द्वारा। ना यहाँ पर चेंगदू J-20 जो है ये इनको कहा जाता है माइटी ड्रैगन, इन्हें माइटी ड्रैगन के नाम से भी जाना जाता है। ट्विन इंजन स्टेल्थ फाइटर है जिनको इंट्रोड्यूस किया गया था सर्विस में 2017। कुछ रिपोर्ट्स ये भी सजेस्ट करती हैं कि चाइना ऑलरेडी डिप्लॉय कर चुका है 250 के आसपास के स्टेल्थ फाइटर्स, जिनको डिफिकल्ट है ऑब्जर्व करना बाय रडार। सो इस फाइटर के इंडक्शन के साथ ही चाइना दुनिया की तीसरी ऐसी कंट्री बन गया था जो to operationally field stealth fighters. यहाँ मैं आपको बता दूं कि जो जेट है J-20 जो है, ये बहुत सारे इसमें सेंसर्स हैं और इसको कॉन्स्टेंटली मॉडर्नाइज किया जाता रहता है।
इसका प्राइमरी रोल क्या है? इसका प्राइमरी रोल है as an air superiority fighter, और ये कैरी करता है अपने साथ चाइना के सबसे advance air to air missiles, जिसमें पी एल फिफ्टीन भी long range air to air missile भी इंक्लूडेड है, जिसके अंदर एबिलिटी मानी जाती है कि वो स्ट्राइक कर सकती है एरियल टारगेट्स को अप टू 300 किलोमीटर्स। काफ़ी खतरनाक ये एयर टू एयर मिसाइल है। नाउ J-20 की अगर खासियत की हम बात करें तो it is high on stealth, मतलब इसको पकड़ना रेडार के द्वारा इसको पकड़ना बहुत मुश्किल है, रेडार में नहीं आता है ये, ठीक है। इसको विलोंग भी कहा जाता है, यानी माइटी ड्रैगन। ये ट्विन जेट है, all weather stealth fifth generation fighter aircraft है। चाइना के चेंगडू एरोस्पेस कॉर्पोरेशन ने इसको डेवलप किया था for People Liberation Army Air Force. J-20 को डिजाइन किया गया है as an air superiority fighter with precision strike capability, जो कि हमने अभी पढ़ा भी कि इसकी जो मिसाइल्स हैं एयर टू एयर मिसाइल्स को कैरी करता है, जो कि 300 किलोमीटर तक एरियल टारगेट्स को स्ट्राइक कर सकती है। नाउ इसमें बहुत सारी एडवांस स्टेल्थ टेक्नोलॉजी हैं, रेडार एब्जॉर्बेंट मटेरियल्स हैं और साथ में शेपिंग टेक्निक्स हैं जो कि डिज़ाइन की गई हैं ताकि मिनिमाइज किया जा सके इसका डिटेक्शन बाय रेडार। मतलब बहुत मुश्किल है इसको डिटेक्ट करना ऑन रेडार। यहाँ मैं आपको बता दूं कि कुछ दिन पहले ही इंडियन एयरफोर्स ने ये क्लेम किया है कि जो चाइना का J-20 है इसको हमारे रेडार्स ने डिटेक्ट कर लिया था। ना J-20 जो है it also boasts formidable avionics यानी एविएशन इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसमें कि type 1475 active electronically scanned array radar है, जो कि पोटेंशियली अलाउ करता है बियॉन्ड विजुअल रेंज एंगेजमेंट्स को भी। मतलब विजुअल रेंज के बियॉन्ड जो अगर सामने से एनिमी आ रहा है तो उसमें भी एंगेजमेंट करने की क्षमता ये रखता है। नाउ भारत किससे काउंटर करेगा इसको? भारत काउंटर करेगा J-20 को with its fleet of 36 French build Rafale fighters, जिनमें से 8 फिलहाल अलास्का में हैं for advance air combat exercises with United States Air Force. यहाँ Shigatse जहाँ पर चाइनीज J-20 को स्पॉट किया गया है, this place it is only 290 kilometres from Hasimara, जो कि वेस्ट बंगाल में है, जहाँ पर भारत बेस करता है अपना सेकेंड स्क्वाड्रन ऑफ 16 रफाल्स। तो ये ऐसे हम इसको काउंटर कर सकते हैं। नाउ हम कैसे कह सकते हैं कि भारत के पास एज है? तो चलिए, ऑन पेपर J-20 थोड़ा स्लाइट एज उसका दिखता है because of the larger and heavier fifth generation stealth fighters, जिसमें एक सुपीरियर स्पीड है, हायर सर्विस सीलिंग है, लेकिन इसकी जो एबिलिटीज़ हैं, जो इसकी क्षमताएं हैं, वो अभी भी अनप्रूवन है और इसकी कॉम्बैट इफेक्टिवनेस जो है अभी भी अनटेस्टेड है, इसको टेस्ट नहीं किया गया है। जो भी इसकी सुपीरियॉरिटी एडवर्टाइज की गई है अभी तक वो केवल डेमोन्स्ट्रेशंस के द्वारा की गई है।
वो अभी सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशंस के लिए यूज़ की गई है। वहीं दूसरी तरफ रफाल की अगर हम बात करें, it is 4.5 generation fighter, जो छोटा है, लाइटर है और इसमें अपना कॉम्बैट रिकॉर्ड जो है प्रूव किया है in Afghanistan, Libya, Mali, Iraq and Syria. इसके जो फीचर्स हैं वो sophisticated spectra electronic warfare suite के हैं और ये कैरी करता है डाइवर्स वेपन पेलोड, मतलब अलग-अलग तरह के वेपन्स इसमें आ सकते हैं, पेलोड आ सकता है, including Meteor air to air missile. जहां J-20 एक्सेल करता है स्टेल्थ और एडवांस एवियोनिक्स में, वहीं रफाल के जो ऑपरेशनल एक्सपीरियंस है, उसकी जो वर्सटैलिटी है, with our better trained and more experience pilots, it makes it a formidable foe, कि इससे बचना मुश्किल है। अगर हम इसकी कंपैरिजन देखें दोनों ही फाइटर जेट्स का, तो भारतीय रफाल इंजन की बात करें दोनों ही ट्विन इंजन है, सीट की बात करें दोनों ही सिंगल सीट है। मुख्य काम क्या है, स्टेल्थ जेट है, मतलब रडार को चकमा दे सकता है। वहीं ये मल्टी रोल फाइटर जेट है। अगर हम टेक ऑफ वेट की बात करें तो 24,500 किलो है, वहीं इसका 34,000 से 37,000 किलो है। इसी तरह रेंज की हम बात करें तो 3700 किलोमीटर की रेंज है, वहीं इसकी 3400 किलोमीटर की रेंज है, जो कि एक्सपेंडेबल हो सकती है, एक्सपैंड की जा सकती है। मैक्सिमम स्पीड 2130 K M P H, 2100 K M P H। कितने मिसाइल कैरी कर सकता है एक टाइम पर? चार, चार। तो कहीं ना कहीं दो राफेल जो है भारत का वो पुराना है, लेकिन अभी भी वो चाइना के J-20 को टक्कर दे सकता है। इतना ही नहीं, भारत मैच करता है चाइनीज एयरफील्ड एक्सपेंशन को बाय हमने जो अपग्रेड किए हैं अपने एयरबेसेस को। हमारे एयरबेसेस जो हैं बॉर्डर पर अपग्रेड किए गए हैं, जिसमें हार्ड एंड शेल्टर्स लगाए गए हैं एयरक्राफ्ट्स के लिए, और साथ ही हमने एक्सपैंड किया है अपने टीयर को, जो surface to air missile defence है उसको, जिसमें अभी हाल ही में डिप्लॉय की गई है Russian build S four hundred long range surface to air missile system eastern India में, इधर ही towards you know L A C. जो डिप्लॉयमेंट है एस फोर हंड्रेड सिस्टम का in the eastern part of the country, मैं आपको बता दूं एस फोर हंड्रेड में एबिलिटी है कि वो ट्रैक कर सकती है स्टेल्थ प्लेटफॉर्म्स को, तो इसको डिज़ाइन किया गया है डेटर करने के लिए चाइनीज़ फाइटर स्वीप्स को, जो भी ऑफेंसिव फाइटर स्वीप्स आ रहे हैं अलॉन्ग द एल ए सी। तो भारत पूरी तरह से हम कह सकते हैं कि तैयार है टक्कर लेने के लिए। अगर कुछ हरकत की जाती है चाइना की तरफ से तो we are also ready for it. So that was about the recent news जो कि satellite इमेज के द्वारा पता लगा था कि चाइना Tibet में अपने जो सबसे खतरनाक फाइटर जेट्स हैं उनको डिप्लॉय कर रहा है। आ, दोस्तों Unacademy लर्नर्स की अगर मैं बात करूं तो UPSC सीएसई में शाइन किया लर्नर्स ने फिर से, जहां पर 315 से ज़्यादा लर्नर्स क्वालिफाई किया उन्होंने with the help of Unacademy platform से, किसी ना किसी रूप में Unacademy प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए थे। आप भी इस लिस्ट में अपना नाम शामिल कर सकते हैं with the help of Unacademy IAS Advantage, जहां पर आपको कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज मिलता है जनरल स्टडीज़ का, dedicated C SAT essay writing classes मिलती हैं, current affairs का फुल कवरेज मिलता है, टेस्ट सीरीज आपकी सॉर्टेड है, आपको 40 से ज़्यादा टेस्ट मिलते हैं यहाँ पर प्रीलिम्स और मेंस के लिए। रेगुलर इंटरेक्शन आपका एजुकेटर्स के साथ हो रहा है with one on one mentorship and doubt solving sessions. साथ ही you can get closer to IAS dream with the help of India's biggest scholarship test, जहाँ पर स्कॉलरशिप और गिफ्ट्स का पूल है 1 करोड़ रुपए का। 8 जून को ये होने वाला है सुबह 9:30 बजे ऑनवर्ड्स। तो जाकर अभी डिस्क्रिप्शन से इसका लिंक लीजिए और अपने आप को एनरोल कर लीजिए एंड अटेम्प्ट कीजिएगा ज़रूर इस टेस्ट को। और Offline Batches कोर्सेज के लिए आप हमारे ऑफलाइन सेंटर्स जा सकते हैं। दिल्ली में हमारे सेंटर मुखर्जी नगर और करोल बाग में है, वहीं यूपी में हमारा सेंटर प्रयागराज में है, जहां पर ना केवल आप यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं बल्कि यूपीपीसीएस की तैयारी भी कर सकते हैं भारत के टॉप एजुकेटर्स के साथ विद 40% तक का डिस्काउंट। गो एनरोल नाउ। बाकी डिटेल्स के लिए आप सेंटर विजिट कर सकते हैं, हमारे तीनों ही सेंटर ओपन हैं, इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं एंड कोई भी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। Go check it out now. So that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel. बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको सारी अपडेट्स हमारे चैनल पर अपलोडेड वीडियोस की मिलती रहें। That will be all from my side. Thank you so much. God bless. Take care. Bye bye.